क्रिश को आगया है काया पर गुसा मोहन जोदारों के बादशा अकबर भड़क गए हैं बॉलिवुट की क्वीन पर कंगना रनौत और रितिक रोशन को लेकर कई किस्से सामने आने लगे जैसा कि सबको पहले पता चल गया था कि दे वर इंटू एन अलीग्ड रिलेशन्शिप उसके बाद कंगना आशिकी थ्री में रितिक के साथ आने वाली थी लेकिन उन्हें आशिकी थ्री से बाहर निकाल दिया गया तब कंगना ने रितिक पर कॉमेंट किया था that why exes do silly things comment was completely dedicated to कंगना दानौत और अब क्रिश चले गए है next level पर उन्होंने एक legal notice भेज़ दिया है कंगना को a leaguing defamation उन्हें बदनाम करने के लिए कंगना को legal notice भेजा है रितिक रोशन में कंगना ने भी इसका जवाब एक legal notice से ही दिया है यह notice है intimidation और threat का यानि कि कंगना को डराया और थमकाया जा रहा है आखिर यह लडाई कब रुखेगी कब इन दोनों का यह controversial relationship settle हो पाएगा यह तो वक्त हमें बताएगा और हम आपको बताएगे